नमस्ते बच्चों, पिछले वीडियो में हमने मेरी किताब यह कहानी पढ़ी थी। इस वीडियो में हम इस कहानी में, इस पाठ में जो कठिन शब्द आए उनके अर्थ, प्रश्न और उत्तर और एक Worksheet, उसके जो प्रश्न हैं उनके उत्तर हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। पहला शब्द संदेश। संदेश यानी समाचार। बैठक, घर के बाहर का कमरा जो मेहमानों के बैठने के लिए प्रयोग किया जाता है। अचरज। अचरज यानी हैरानी से, जैसे वीरू बैठक में कदम रखते ही अचरज से ठिठक गई थी। अचरज यानी हैरानी, हैरानी से। आंखें फाड़ फाड़ कर देखना, हैरानी के साथ देखना। आंखें फाड़ फाड़ कर देखना, इसका अर्थ क्या है? हैरानी के साथ देखना। यह क्या है? एक मुहावरा है। उसके बाद फुट्टा। फुट्टा यानी माफ करने वाला यंत्र या पैमाना। माप करने वाला यंत्र या फिर हम पैमाना उसे कह सकते हैं। जैसे मौसी ने कहा था वीरू को कि अगली बार फुट्टा लेके आना, किताब जो है नाप कर लेकर जाना। फुट्टा यानी माप करने वाला यंत्र या पैमाना। उसके बाद इस कहानी के प्रश्न उत्तर, बातें किताबों की। क्या तुमने भी बहुत सारी किताबें एक साथ देखी है? देखी है तो कहाँ देखी है? बहुत सारी किताबें कहाँ होती है? तो कहाँ होती है? हाँ, मैंने बहुत सारी किताबें एक साथ देखी है। हमारे विद्यालय के पुस्तकालय में बहुत सारी किताबें रखी हुई है। तो बहुत सारी किताबें कहाँ होती है? पुस्तकालय में। अगला प्रश्न, तुम्हारे बस्ते में भी बहुत सारी किताबें होंगी, उन किताबों में से तुम्हारी मनपसंद किताब कौन सी है और क्यों? मनपसंद किताब कौन सी और क्यों? हमारे बस्ते में बहुत सारी किताबें होती हैं, उसमें से जैसे हिंदी तथा अंग्रेजी की किताब अच्छी लगती है क्योंकि उसमें क्या होती है, बहुत सारी कहानियाँ और मज़ेदार कविताएं होती है। अगला प्रश्न, यहाँ कुछ किताबों के पन्नों के चित्र दिए गए, उनके नाम लिखे हैं। जैसे कुछ किताबों के पन्ने हैं, उनके चित्र दिए गए। जैसे ये लिखा है बजती गेंद, किसना, बंटू मेरा दोस्त, ये है नाम था उसका आसमानी। तो ये चार किताबों के पन्नों के चित्र दिए गए हैं। अब ये बताओ कि तुम इनमें से कौन सी किताब जो है पढ़ना चाहोगे और क्यों? तो कौन सी किताब? मैं इनमें से बजती गेंद किताब पढ़ना चाहूँगा, क्योंकि सबको जो है गेंद के साथ खेलना अच्छा लगता है ना, तो मुझे गेंद के साथ खेलना और उसके विषय में जानकारी प्राप्त करना अच्छा लगता है।
अगला है नाप तोल। जैसे मौसी ने वीरू को कहा था फुट्टा लाने के लिए, क्यों कहा था? क्योंकि उसे कोई भी किताब पसंद नहीं आ रही थी और मौसी ने उसे हँसी में कहा कि अगली बार एक फुट्टा लेकर आना ताकि किताबों का आकार प्रकार माप कर उसे पसंद कर सको। इसलिए मौसी ने जो है वीरू को फुट्टा लाने के लिए कहा था। देखो अलग अलग चीज़ों को नापने या तोलने के लिए अलग अलग चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। अब तुम्हें कुछ नीचे दी गई चित्रों, चीज़ों को किन चीज़ों से मापोगे? जैसे अलग अलग चीज़ होता है, उनके मापने का, उनको तोलने का पैमाना जो है वो अलग अलग होता है। तो यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें दी गई हैं तो उनको किन से मापोगे, किन चीज़ों से मापोगे? जैसे इस चित्र में आप देख रहे हो तो इस चीज़ को आप किससे मापोगे? मीटर से। जैसे आप मीटर मापक होता है, इससे मीटर से आप जो है इसको मापोगे। अगला चित्र आप देख रहे हो, क्या है इस चित्र में? पानी। तो पानी को लीटर से, और ये देखो ये लीटर मापक है है ना? ये चित्र में आप देख रहे हो लीटर से इनको नापा जाएगा, मापा जाएगा। उसी तरह से आम, ये चित्र किसका है? आम का। इसको कैसे? किलोग्राम से। और किसकी सहायता से? तराजू या बाट। ये क्या है? तराजू। और ये क्या है? बाट। कागज को किससे? सेंटीमीटर से। अब ये देखो ये फुट्टा स्केल है, तो इससे हम जो है इस कागज को नापेंगे। अगला मेज, किसमें? सेंटीमीटर में या मीटर में, है ना। तो अलग-अलग चीज़ों को नापने या तोलने के लिए अलग-अलग चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। नीचे दी गई चीज़ों को किन चीज़ों से मापोगे? जैसे कपड़े को इंच टेप से, अभी हमने दिखाया था, ये देखो ये क्या है? Inch tape. आम को तराजू या बाट से, फुट्टे को फुट्टे या इंच टेप से, फुट्टे या इंच टेप से, कागज को फुट्टे से, कागज को कैसे? फुट्टे से, पानी को लीटर मापक से, ये देखो ये लीटर मापक है, पानी को कैसे मापा है? लीटर मापक से, ये क्या है? लीटर मापक। चलो आओ खेले अंताक्षरी। यहाँ पे जो है बहुत सारे शब्द आप लोगों ने अब तक सीख लिया, तो यहाँ पे कुछ ये शब्दों की अंताक्षरी है। तो आपने अंताक्षरी तो बहुत बार खेली होगी, अब यह है शब्दों की अंताक्षरी। जैसे किताब, अब आखिरी अक्षर कौन सा है? ब, उससे बंदर, र से रस्सी, स से सवार। उसी तरह से शब्दों की अंताक्षरी पूरी करनी है। र, आखिरी अक्षर कौन सा है? र, तो र से क्या बना? रथ। थ से थर्मस, आखिरी अक्षर स, अब स से साथी और थ से थाना। अब ये आखिरी अक्षर हमने बनाया थाना, तो यह शब्दों की अंताक्षरी पूरी हो गई। अगला प्रश्न है पसंद नापसंद। अब वीरू को मौसी ने किताबें चुनने के लिए कहा तो वह नहीं चुन पाई। तुम्हें अपनी पसंद की चीज़ें चुनने को कहा जाए तो तुम कौन-कौन सी चीज़ें चुनोगे? जैसे आपकी मनपसंद चीज़ें, कहानियों की किताब, गुड़िया, टॉफ़ी, सुंदर सुंदर फूल, कूदने वाली रस्सी, चाबी वाली कार, ये सब चीज़ें जो आपको पसंद आती होगी। तो यहाँ पे आप जो है अपने मनपसंद चीज़ें जो है यहाँ पर लिख सकते हो। अब जो है हम मेरी किताब इस पाठ पर आधारित कुछ प्रश्न हम पढ़ेंगे। जैसे पहला प्रश्न है, प्रश्नों के सही विकल्प पर ठीक सही का निशान लगाइए। मौसी वीरू को कहाँ ले गई? उद्यान में, छत पर, बैठक में या कमरे में? तो मौसी वीरू को कहाँ ले गई थी? बैठक में। अगला प्रश्न है, वीरू के अनुसार उसके बस्ते में कैसी किताब नहीं आती? तो वीरू के अनुसार मौसी ने उसको बहुत सारी किताबें दिखाई दी ना, छोटी, मोटी, पतली, बड़ी। तो वीरू के अनुसार उसके बस्ते में कैसी किताब नहीं आती? बड़ी किताब उसके बस्ते में नहीं आती। मौसी ने वीरू को पढ़ने के लिए कितनी किताबें दिखाई? तीन किताबें, चार किताबें, पांच किताबें, एक भी नहीं। तो मौसी ने वीरू को कितनी किताबें दिखाई थी? तीन किताबें दिखाई थी। वीरू ने माँ को भेजे हुए कागज को कहाँ रखा? मौसी के हाथ पर, मेज पर, कुर्सी पर या किताबों पर? तो कहाँ रखा था वीरू ने? मेज पर। कहाँ रखा था? मेज पर। अगला प्रश्न है सही और गलत। आपको सही गलत यह हमें बताना है। बैठक में नीचे से ऊपर तक किताबों से भरे खानों वाली दो लंबी कतारें थी। दो लंबी कतारें थी, सही। वीरू को अपने पसंद की किताबें पता थी। क्या वीरू को अपने पसंद की किताबें पता थी? नहीं, ये क्या है? गलत है। वीरू मोटी किताब से घबराकर पीछे हट गई। जब मौसी ने वीरू को मोटी किताब दिखाई तो वो घबराकर पीछे हट गई थी ना, तो ये कथन सही है। मौसी ने वीरू को अगली बार फुट्टा लाने को कहा क्योंकि फुट्टे से वीरू की लंबाई नापनी थी। तो क्या फुट्टे से वीरू की लंबाई नापनी थी? गलत। तो फुट्टे से वीरू को किताब नाप कर लेकर जाने के लिए फुट्टा लाने को कहा था। फुट्टा क्यों? मौसी ने कहा। फुट्टा क्यों? ऐसा मौसी ने कहा था? गलत। फुट्टा क्यों? ऐसा वीरू ने कहा था। अगला प्रश्न है, वाक्यांश के लिए एक शब्द। जैसे जहाँ बहुत सारी किताबें रखते हैं, उसे क्या कहते हैं? पुस्तकालय। क्या कहते हैं? पुस्तकालय। जहाँ भोजन करते हैं उसे भोजनालय, और जहाँ पढ़ने जाते हैं उसे विद्यालय। जहाँ न्याय के लिए जाते हैं न्यायालय, और जहाँ अनाथ बच्चे रहते हैं उसे क्या कहते हैं? अनाथालय। यह है वाक्यांश के लिए एक शब्द। इनको आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, जैसे वीरू अपनी माँ की बहन को मौसी कहती थी, तुम इन्हें क्या कहते हो? जैसे वीरू अपने माँ की बहन को मौसी कहती थी, तो तुम इन्हें क्या कहते हो? माँ के भाई को, अपने माँ के भाई को क्या कहते हो? क्या कहते हैं उन्हें हम? मामा। पापा की बहन को क्या कहते हैं? बुआ। क्या कहते हैं? बुआ। माँ की बहन को, माँ की बहन को क्या कहते हैं? मौसी। जिस, जैसे वीरू अपनी माँ की बहन को क्या कहती थी? मौसी। पापा के बड़े भाई को, पापा के बड़े भाई को क्या कहते हैं? बड़े पापा। पापा के छोटे भाई को, पापा के छोटे भाई को क्या कहा जाता है? चाचा। क्या कहा जाता है? चाचा। माँ की माँ को, माँ की माँ को क्या कहते हैं? नानी। क्या कहते हैं? नानी। उसी तरह से माँ के पापा को, माँ के पापा हमारे कौन हुए? नाना। उनको क्या कहते हैं? नाना। उसी तरह से पापा के पापा को क्या कहेंगे हम? दादाजी। क्या कहेंगे? दादाजी। और पापा की माँ को क्या कहेंगे हम? दादी। क्या कहेंगे? दादी। तो ये प्रश्न उत्तर जो है हमने पढ़ लिए। उसके बाद इन शब्दों के अर्थ, जैसे संदेश यानी समाचार, साहस, हिम्मत, अचरज, हैरानी से। तो इस कहानी के जो प्रश्न उत्तर हमने पढ़ लिए। धन्यवाद।